नमस्कार दोस्तों, तो भाई देखिए आज मैं आपको अपने गुलाब के प्लांट के बारे में बताऊंगी। कितना सुंदर प्लांट है ये गुलाब का। और अगर आप इस तरह के प्लांट अपने घर में रखना चाहते हैं तो इन इसमें हमें कुछ बातों का ध्यान रखना होता है। सबसे पहले तो हमें यही ध्यान रखना होता है कि हमें हमारे पास कौन सा गुलाब है। इंग्लिश गुलाब की जो देखभाल होती है वो अलग तरीके से होती है और जो देसी गुलाब होते हैं उनकी देखभाल अलग तरीके से होती है। इनमें बहुत सी वैरायटी होती है गुलाब में, गुलाबी, सफ़ेद, लाल, देसी। इसमें खुशबू बहुत अच्छी होती है और जो दूसरे गुलाब आते हैं उनमें इतनी अच्छी खुशबू नहीं होती है। और जैसे हमें हमेशा अपने प्लांट पे गुड़ाई करते रहना चाहिए। गुलाब के पौधे में मिट्टी, fertilizer और धूप, ये तीन चीज़ें हमें बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखने वाली होती हैं। सबसे पहले हमारी जो मिट्टी है गमले की, उसमें खाद बहुत अच्छे से मिली होनी चाहिए और इसके लिए खाद सबसे ज़्यादा अच्छी गोबर की खाद मानी जाती है। वैसे हम जो अपने किचन से जो छिलके निकलते हैं सब्जियों के, उसकी भी खाद डाल सकते हैं, लेकिन सबसे अच्छी गोबर की खाद होती है हमारे प्लांट के लिए। उससे कलियां भी खूब अच्छी बनेंगी और फ्लावर भी खूब आएंगे। गर्मी आते आते कई बार पत्तियों के जलने की भी शिकायत रहती है और हमें अब इतनी तेज़ धूप होने लगी है तो हमारे प्लांट पे इस तरह की धूप लगनी चाहिए, जैसे सुबह सुबह की ग्यारह बारह बजे तक की। अगर जैसे तेज़ धूप होती है ना कड़क, उसमें हमारे प्लांट जलने का डर रहता है। गुलाब एक ऐसा प्लांट है जो बहुत ज़्यादा गर्मी में ना ख़राब हो जाता है। मेरा ऐसा अनुभव है अपने गार्डन में, मेरे काफ़ी सारे प्लांट कई बार ख़राब हो जाए। और मिट्टी हमेशा भुरभुरी रहनी चाहिए जिसमें पानी ना रुके। और जैसे हमेशा अपनी मिट्टी को अलट पलट करते रहें और इसको इतना ना तो ज़्यादा गीला रखें और ना ज़्यादा इसको सूखा रखें। पानी हमेशा देख कर ही दें, गर्मी हो या सर्दी का मौसम हो। अब जैसे गर्मी है तो अगर आपका प्लांट मुरझा नहीं रहा है तो एक समय ना भी पानी डालें तो चल जाएगा, और अगर आपके पत्ते मुरझा रहे हैं तो फिर आप पानी डाल सकते हैं। हमेशा मिट्टी को देख कर ही पानी डालें। मिट्टी को बिल्कुल भी कड़क ना होने दें और जिससे कि पानी आसानी से निकल जाए, इस तरह की मिट्टी हमारी होनी चाहिए। आप इसमें कोको पीट भी मिला सकते हैं, बोन मील भी डाल सकते हैं, जिससे पूरे साल तक मिट्टी में सही न्यूट्रिएंट्स बने रहें। और ज़्यादा फ्लावरिंग लेने के लिए इस प्लांट में आप नींबू और संतरे के छिलके का पानी बना के और स्प्रे में भी कर सकते हैं, बोतल में डाल के। उससे पत्तियां जो है ना बहुत सही रहती हैं सभी प्लांट की। आप किसी भी प्लांट पे वो डाल सकते हैं। और ऐसे ही मैं हमेशा अपने प्लांट की केयर करती हूँ, चाहे वो कोई भी प्लांट हो। तो बने रहे मेरे चैनल के साथ।